गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, मैं वितुल शर्मा आप सभी का स्टडी आईक्यू के यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। मैं जो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है एक और Mock Test, Reasoning का Mock Test है जिसमें काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो आपको exam में काफ़ी हेल्प करेंगे। तो भाई ये इस प्रैक्टिस सेशन को बड़े ध्यान से आपको सीखना है, समझना है। पेपर पेन लेकर बैठिए और खुद से सॉल्व भी करते जाइए और फिर बाद में आप ये ज़रूर चेक करें कि आपके मार्क्स कितने आए हैं। ठीक है, तो चलिए भाई फटाफट शुरू करते हैं। सेशन को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आता है भाई, देखिए क्या कहता है भाई। सबसे पहला फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है उसको जरा समझने की कोशिश कीजिए। देखिए भाई क्या कहते हैं फर्स्ट क्वेश्चन में, क्या कहा है कि भाई आपको इस तरीके से एक रिलेशन बताना है। जैसे देखो क्वेश्चन ये कहना चाह रहा है कि जैसे फोर एट फोर फाइव का जो रिलेशन है वो किसके साथ है, फोर्टी फाइव के स्क्वायर के साथ है, फोर्टी फाइव के स्क्वायर के साथ है। उसी तरह फाइव नाइन सिक्स फोर का रिलेशन किसके साथ होगा ये आपको बताना है। फाइव नाइन सिक्स फोर का रिलेशन किसके साथ है। हमें कल क्लास नहीं हो पाया था, कुछ इमरजेंसी थी तो इसलिए नहीं जा क्लास हो पाई थी। ठीक है, चलिए <coughs> फटाफट बताइए। जैसे फोर एट फोर फाइव का रिलेशन फोर्टी फाइव के स्क्वायर के साथ है तो फाइव नाइन सिक्स फोर का रिलेशन किसके साथ होगा? आपके सामने ऑप्शन है भाई फिफ्टी नाइन का स्क्वायर, नाइनटी फोर का स्क्वायर, नाइनटी सिक्स का स्क्वायर एंड फिफ्टी फोर का स्क्वायर। बताइए भाई फटाफट बताइए। हाँ स्पीड से जल्दी से बताइए भाई। हाँ अभी तक किसी का जवाब नहीं आया है अभी। हम्म जल्दी से बताइए क्या इसका सही आंसर होगा। चलो मैं ही बता देता हूं। देखिए एक बात सोचिए, यहां पर यदि आप ध्यान से देखें, देखो एक नया लॉजिक, एक और लॉजिक आपको सीखने को मिलेगा और exam में आया हुआ क्वेश्चन है भाई, ये ये exam में आया हुआ क्वेश्चन है। कहानी क्या है, जैसे देखो ये 45 कहां से आया, इसका फर्स्ट और इसका लास्ट लेटर, लास्ट डिजिट है उसको लिया, फर्स्ट डिजिट और ये लास्ट डिजिट, दोनों डिजिट का स्क्वायर लिखा, फोर्टी फाइव का स्क्वायर। क्लियर है। इसी तरह यहां पर देखो, यहां पर फाइव और फोर है, फर्स्ट पोजीशन पर है फाइव, लास्ट पोजीशन पर फोर है, तो यहां पर क्या बनेगा फिफ्टी फोर का स्क्वायर। तो राइट आंसर क्या बनेगा, फिफ्टी फोर का स्क्वायर जो होगा वो इसका सही आंसर होगा। ये बात बताओ भाई, क्लियर है पक्का? चलिए आगे देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, <coughs> हाँ भाई, इसने लिखा है कि इस वर्ड को लिखा कुछ इस तरह से, मिरर लिखा, तो भाई इसको कैसे लिखेंगे? एक बात सोचो, कहीं ना कहीं ये सारे लेटर यहां हैं, लेकिन लिखा कैसे? रिवर्स में ऑर्डर, रिवर्स ऑर्डर में M I R R O R लिखा है ना, तो इसका मीनिंग यहां पर भी हम कैसे शुरू करेंगे? लास्ट से, लास्ट से शुरू करेंगे तो इसका मीनिंग कैसे शुरू होगा भाई? पी से, P R E P R E S E N T. तो ऑप्शन कौन सा है अभी? ऑप्शन नंबर टू जो होगा उसका करेक्ट आंसर होगा। तो right answer is option number two, इसका करेक्ट आंसर है बी ऑप्शन। बहुत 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 अच्छे भाई, वेरी गुड, ये बात हुई ना, हाँ बिल्कुल सही है, बहुत अच्छे बहुत अच्छे भाई। हाँ चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है उसको जरा समझने की कोशिश कीजिएगा और सेशन को लाइक और शेयर जरूर कर दें। भाई इसने कहा, जैसे इसने लिखा भाई ई ए सी है, ई ए सी इसका रिलेट किया गया के जी आई के साथ है, तो उसी तरह से एच डी एफ का रिलेशन किसके साथ होगा ये आपको बताना है। एच डी एफ का रिलेशन किसके साथ होगा? पहले तो ये बताओ ये जो ई है ये कौन से नंबर पर आता है? आप कहेंगे सर पांच पर, ए आता है वन पर, सी आता है थ्री पर। अब के कौन से नंबर पर आता है भाई? ग्यारह पर, जी आता है सात पर, आई आता है नाइन पर। अब आपने एक बात नोट की, ये पांच है तो ये ग्यारह है, कितना ऐड हुआ भाई? छह ऐड हुआ, प्लस सिक्स हुआ भाई, छह पांच ग्यारह। यहां पर ए है, यहां सिक्स है, तो इसका मीनिंग वन से सेवन प्लस सिक्स यहां पर भी हुआ। यहां पर थ्री से नाइन, तो इसका मीनिंग प्लस सिक्स यहां पर भी हुआ। तो आप एक बात नोट कर रहे हैं कि हर जगह जो ऐड होता जा रहा है वो प्लस सिक्स ऐड हुआ है, तो यहां पर भी प्लस सिक्स हम करेंगे। तो एच, यहां से एच कौन से नंबर पर आता है पहले तो देखें, एच आता है भाई आठ पर, एच आता है किस पर? आठ पर, आठ पर आता है तो आठ और चार बारह, तो सॉरी आठ और प्लस छह करेंगे तो चौदह। फोर्टीन पोजीशन पर क्या आता है भाई? एन, और एन से स्टार्ट होने वाला एक ही हमारे पास है एन जे एल, तो right answer is N J L. तो ऐसे क्वेश्चन में हमेशा क्या करना है कि आपको बस इतना करना है कि लास्ट लेटर या फर्स्ट लेटर को आपको पकड़ना है, फर्स्ट या लास्ट लेटर को आपको हमेशा देखना है कि फर्स्ट लेटर या लास्ट लेटर कहाँ अलग अलग आ रहा है, तो उसका यूज कर लेना है। देखो ये जो ऑप्शन थे, जितने भी ऑप्शन हमें गिवन थे उन सभी का फर्स्ट लेटर डिफरेंट था, तो केवल आप फर्स्ट लेटर को टारगेट करो, बाकी कुछ करने की जरूरत नहीं है, वहीं से आपको आंसर मिल जाएगा, वहीं से आंसर मिल जाएगा पक्का। तो हमेशा आपको क्या करना है कि एक छोटा सा काम करना है, यदि फर्स्ट लेटर डिफरेंट डिफरेंट है तो केवल फर्स्ट लेटर को टारगेट करो और आंसर को टिक करो, बस इतना काम करना है। चलिए अगला देखिए नेक्स्ट क्या कहता है भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है उसको जरा समझने की कोशिश कीजिएगा।
हाँ, अब आपसे ये कहा गया कि जैसे बी यू टी, इसको लिखा इसने टी यू बी, आसान सा है भाई, समझ गए होंगे। हाँ, बी यू टी को क्या लिखा, टी यू बी, उल्टा कर दिया ना, तो एन ई टी को क्या लिखेंगे, नेट को क्या लिखेंगे, टी ई एन लिखेंगे, टी ई एन। तो right answer is T E N जो होगा वो राइट आंसर होगा। Option number one is the correct answer. Hmm, option number one जो होगा वो इसका सही आंसर होगा। हाँ, बहुत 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 अच्छे भाई, very good. Option number one जो होगा इसका सही आंसर होगा। देखो कुछ नहीं था इस क्वेश्चन में, था ही कुछ नहीं, और ऐसे क्वेश्चन आए हुए हैं भाई, हैं, और ऐसे क्वेश्चन को स्पीड से करना भी। चलिए अगला बताओ भाई। <coughs> हाँ चलिए अगला आपके सामने एक और नेक्स्ट क्वेश्चन आता है भाई। इसने लिखा जैसे वन टू फाइव नाइन थ्री को लिखा थ्री फाइव टू नाइन वन लिखा है ना, उसी तरह टू नाइन सिक्स एट फोर को लिखा फोर सिक्स नाइन एट टू लिखा, तो इसी तरीके से सेवन टू नाइन थ्री सिक्स को क्या लिखेंगे ये आपको बताना है। Seven three seven two nine three six को क्या लिखेंगे ये बताइए, फटाफट बताइए, फटाफट बताइए, फटाफट बताइए। हम्म हाँ देखो पोजीशन पर ध्यान दीजिए, इनकी कौन से डिजिट की पोजीशन कहां जा रही है। अब आप एक बात सोच रहे हैं, ये नंबर वन से शुरू हुआ, ठीक है, लेकिन यहां इसमें वन लास्ट में चला गया, ठीक है ना, पक्का। अब रही बात फिर टू, टू ये लास्ट में वन आ गया, या आप ऐसा कर सकते हैं, इसको दूसरे वे में ऐसे भी लिख सकते हैं कि भाई जो इसकी लास्ट पोजीशन पर है, जैसे इसके लास्ट पोजीशन पर थ्री है तो थ्री यहां पर सबसे पहले आ गया, थ्री यहां सबसे पहले आया, थ्री के बाद आया ये वाली पोजीशन वाला, इधर से लास्ट से थर्ड, राइट से थर्ड पोजीशन वाला लिखा। तो वही चीज अब यहां पर भी करो, सबसे पहले लास्ट पोजीशन पर कौन है भाई, यहां पर सिक्स है तो पहले सिक्स लिखा, ये लिखा सिक्स। इससे थर्ड पोजीशन पर कौन है, नाइन, तो सिक्स नाइन वाला आंसर होना चाहिए, सिक्स नाइन वाला एक ही है, तो option number three is the correct answer. तो ऑप्शन नंबर थ्री जो होगा वो इसका सही आंसर होगा। क्लियर है? तो ऐसे केस में कि जब आपको लगे कि भाई हाँ ऑप्शन का यूज किया जा सकता है, तो ऐसे क्वेश्चन में ऑप्शन का यूज आप हमेशा किया करें, ऑप्शन का यूज हमेशा किया करें, ठीक है ना। हाँ, और एक और सिंपल सी बात थी, देखो एक और पहचान थी क्या, ये लास्ट वाला शुरू में आ रहा है, थ्री से लास्ट है तो थ्री से स्टार्टिंग है, ये वन से शुरू है तो वन लास्ट में है। तो कहने का मीनिंग यही है, जो ये फोर से लास्ट है तो फोर के स्टार्टिंग में, टू से स्टार्ट है तो टू लास्ट में आ रहा है, तो आपस में फर्स्ट और लास्ट के पोजीशन भी आपस में बदल रही है, तो आप इनको यूज कर सकते हैं। तो इसमें क्या होगा, सिक्स पहले आ जाएगा, सेवन बाद में आ जाएगा, तो जो नंबर सिक्स से स्टार्ट हो रहा है सेवन पे एंड हो रहा है, तो वही इसका आंसर था। तो option number three is the correct answer. चलिए अगला देखिए नेक्स्ट। हाँ भाई इसको बताइए, इसने कहा जैसे सिक्स का रिलेशन है एटीन के साथ है, तो ऐसे ही बताइए कि भाई फोर का रिलेशन किसके साथ होगा, फोर का रिलेशन किसके साथ होगा। जैसे सिक्स का रिलेशन एटीन के साथ है तो फोर का रिलेशन किसके साथ होगा, जल्दी से बताइए भाई।
सिक्स का रिलेशन एटीन के साथ है तो फोर का रिलेशन किसके साथ होगा? जल्दी से बताइए, फटाफट बताइए। हम्म जवाब दीजिए, जवाब दीजिए। अभी तक नहीं आया, अभी जवाब नहीं है। कुछ बच्चे कह रहे हैं अभी थ्री, हाँ, और कोई भी फटाफट बताइए, फटाफट बताइए। जैसे सिक्स का रिलेशन एटीन के साथ है तो फोर का रिलेशन किसके साथ होगा? हाँ। देखिए भाई एक बात सोचो, यहां से यहां से देखो, यदि मैं यहां से देखता हूं सिक्स का एटीन के साथ रिलेशन देखता हूं तो कैसे कैसे बन सकता है? आप कहेंगे सर एक तो ये हो सकता है कि मल्टीप्लाई बाई थ्री, छह तिया अट्ठारह, तो चार तिया बारह, बारह कहीं ऑप्शन में है ही नहीं, बारह तो ऑप्शन में है ही नहीं। तो अब क्या करें? अब ये करना है कि इस लॉजिक को तो यूज नहीं कर पा रहे, और क्या लॉजिक हो सकता है, और कैसे कैसे बन सकता है? और ऐसे बन सकता है, यदि मैं जैसे सिक्स है, सिक्स में सिक्स का हाफ, सिक्स का हाफ कितना होता है? Six by two, it means six, six by two. तो इसका मीनिंग तीन से इसके आधे से गुणा कर दूं तो क्या बात बनती है भाई, यही तो आता है ना अट्ठारह। तो नंबर में उसका हाफ से मल्टीप्लाई करें तो बन रहा है। तो वही चीज यहां पर भी देखें तो फोर, फोर में मल्टीप्लाई करूंगा, फोर का हाफ इट मींस टू, तो चार दूनी आठ, तो रिजल्ट कितना आया एट, तो राइट आंसर इज एट। एट जो होगा वो इसका सही आंसर होगा। तो राइट आंसर क्या होगा बेटा? एट इसका सही आंसर होगा। क्लियर है पक्का? चलिए भाई आगे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्या कहता है। अब बताइए इसका जवाब देखता हूं भाई कौन, हाँ ये प्रवक्ता वाला नहीं है भाई ये, हाँ हाँ भाई स्पोक्स जो तिलियां लगी होती है ना वो वो है इसमें, ठीक है। फटाफट बताओ भाई इसका जवाब दो, इसका सही जवाब क्या होगा भाई? इसने कहा कि फैन और विंग्स, भाई पंखा उसमें क्या होते हैं भाई, पंख होते हैं पंखे में, ठीक है ना, जैसे इसके अंदर, तो पहिए में क्या होता है भाई, हाँ स्पोक। क्लियर है? तो राइट आंसर आएगा भाई ऑप्शन नंबर थ्री जो होगा वो इसका सही आंसर होगा। ऑप्शन नंबर थ्री जो होगा वो इसका सही आंसर होगा भाई। राउंड नहीं होगा, स्पोक होगा। क्यों होगा रीजन? जैसे पंखे के अंदर ही तो पंखड़ियां होती है ना, ठीक है, तो व्हील के अंदर क्या होता है, पहिए के अंदर क्या होते हैं, तो वो तिलियां लगी रहती है। तो राइट आंसर है थ्री, ऑप्शन नंबर थ्री। चलिए अगला देखिए, नेक्स्ट देखो भाई क्या कहते हैं। हाँ अगला बताइए, नेक्स्ट बताइए, नेक्स्ट बताइए। जैसे मैथमेटिक्स है, लॉजिक है, तर्क है, गणित में क्या है, तर्क है, तो विज्ञान में क्या है बताइए भाई, विज्ञान में क्या होगा? प्रयोग, एक्सपेरिमेंट। तो right answer is experiment is the right answer.
क्लियर है? तो right answer is experiment. Clear है? चलिए पक्का भाई, अगला देखिए, नेक्स्ट बताइए भैया। भाई जैसे खिड़की है, खिड़की का रिलेशन है फलक के साथ, तो पुस्तक का रिलेशन किसके साथ होगा बताइए, फटाफट बताइए, फटाफट बताइए, फटाफट बताइए। सेशन को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। फटाफट बताओ भाई, जैसे खिड़की का फलक के साथ है तो पुस्तक का रिलेशन किसके साथ होगा? पुस्तक का रिलेशन किसके साथ होगा बताइए। देखिए खिड़की के अंदर क्या होते हैं भाई, फलक लगे होते हैं, ठीक है। तो पुस्तक के अंदर क्या होता है भाई, पेज होते हैं। तो पृष्ठ, तो ऑप्शन नंबर थ्री जो होगा वो इसका सही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर थ्री। हाँ ठीक है ना, हाँ चलिए अगला देखिए, नेक्स्ट क्या कहता है। हम्म। भाई ये सीरीज आपको कंप्लीट करनी है। जैसे यहां है टी, टी के बाद लिखा है भाई आर, आर के बाद है पी, पी के बाद है एन। तो आपको नेक्स्ट बताना है बेटा, नेक्स्ट क्या होगा, यहां पर इस वाली पोजीशन पर क्या आएगा ये आपको बताना है। फटाफट बताओ भाई। इसने कहा पहले टी है, फिर आर है, फिर पी है, फिर एन है, तो नेक्स्ट पोजीशन पर क्या लेटर होगा। क्लियर? तो पहला काम क्या करना है, यहां से टी से यदि आर की तरफ चलते हैं तो आर एस टी, तो माइनस टू हुआ, दो कम हुआ। फिर यहां से यहां पर भी कितना हुआ, दो कम हुआ। यहां से यहां देखें तो पी आता है सिक्सटीन पर, एन आता है फोर्टीन पर, तो माइनस टू हुआ। और fourteen minus two it means twelfth position पर क्या आता है, जे के एल। तो राइट आंसर इज एल जो होगा, एल इसका सही आंसर होगा। ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो इसका करेक्ट आंसर है। बहुत बढ़िया भाई, ऑप्शन नंबर थ्री जो होगा वो इसका करेक्ट आंसर होगा। क्लियर है इतनी बातें, डाउट तो नहीं है ना? चलो भाई अगला देखो, नेक्स्ट क्या कहता है, फिर अगले क्वेश्चन पर चलिए। देखो इसने क्या कहा, one forty eight four twenty four, फिर सेवन, फिर क्वेश्चन मार्क, फिर टेन और फिर टू, ऐसा कुछ कहा है। अब आपको बताना है कि भाई इस वाली पोजीशन पर क्या आएगा, ये बताइए भाई, फटाफट बताओ भाई इस वाली पोजीशन पर क्या आएगा, इसका जवाब दीजिए। इसने लिखा क्या है, जैसे one forty eight four twenty four seven, तो यहां पर इस वाली पोजीशन पर क्या आएगा, इसका जवाब दीजिए। हाँ कुछ कह रहे हैं भाई ट्वेल्व आएगा, हाँ और कोई फटाफट बताओ भाई, फटाफट बताइए, फटाफट बताइए।
देखो एक बात सुनो, बात को ध्यान से समझना, बात को ध्यान समझना। एक तो यहां पर एक नहीं दो सीरीज चल रही है, एक तो ये वाली चल रही है भाई एक चार सात दस, इनमें क्या होता जा रहा है प्लस थ्री, फिर प्लस थ्री, फिर प्लस थ्री, तीन तीन जुड़ता जा रहा है, जुड़ रहा है ना। ऐसे यहां पर दूसरी एक और सीरीज है क्या कि 48, 48 से 24, it means just half हुआ, 2 से डिवाइड हो गया भाई, डिवाइडेड बाई 2, किससे डिवाइड किया, 2 से डिवाइड किया, डिवाइडेड बाई 2। अब यहां से 2 डिवाइडेड बाई 2 करेंगे तो 12, लेकिन 12 का आधा कितना होता है, 6 होता है, बात तो नहीं बन रही है भाई। इसका मीनिंग यदि मैं डिवाइडेड बाई 3 कर दूं तो कितना आएगा, तीन अट्ठे चौबीस, आठ। फिर डिवाइडेड बाई 4 करें तो कितना आता है भाई, 2, बात बन रही है ना। तो राइट आंसर जो आएगा दैट इज 8, 8 जो होगा वो इसका सही आंसर होगा। तो राइट आंसर इज 8, 8 इसका सही आंसर है। जो 12 बता रहे थे ना उन सभी का गलत है, हा? जिन्होंने आंसर 12 दिया था उन सभी का आंसर गलत है, ठीक है। तो राइट आंसर इज 8, क्लियर है। तो 8 जो है वो इसका सही आंसर है। कुछ बच्चे क्या क्या सोचते हैं भाई, तुक्का मार के खुश हो जाते हैं, तो 12 वाले जो थे खुश हो गए कुछ कि भाई हाँ हमारा तो सही है, लेकिन वो सही नहीं था, गलत था भाई। ऐसा मत कीजिए, तुक्के मारने की कोशिश मत कीजिए। <clears throat> बदल दिया भाई आंसर। हाँ देखिए यहां पर दो सीरीज एक साथ चल रही थी, आप लोग क्या करते हैं आधा अधूरा सॉल्व करते हैं, इसीलिए प्रॉब्लम आती है। देखो एक, एक के बाद चार, चार के बाद सात, सात के बाद दस, दिख रहा था ना, plus three plus three plus three हो रहा है। एक यहाँ है फोर्टी एट, फोर्टी एट से ट्वेंटी फोर जस्ट हाफ हुआ, ये बात समझ में आ गया। अब यदि मैं इसका हाफ करता तो बारह आता, ठीक है, वो बात मैंने आपकी मान ली, यहां तक तो ठीक होता, लेकिन आगे क्या मैच कर रहा था, बारह का फिर आधा करके यहाँ छह होता तो तब मैं यहाँ बारह करता तो बिल्कुल सही था। लेकिन हो क्या रहा है, यहाँ पर अड़तालीस है, यहाँ चौबीस है, जस्ट हाफ हुआ, तो यहां से वन थर्ड यदि करूंगा, तीन से भाग दूंगा तो कितना आएगा भाई आठ, आठ को फिर चार से भाग देंगे तो दो आएगा। तो राइट आंसर इज कितना भाई, eight is the right answer. भाई समझ में आई ये बातें, क्लियर है, डाउट तो नहीं है। चलिए अगला देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, अगला देखिए भाई, बताइए भाई, फोर फोर और फिर इसके बाद क्वेश्चन मार्क है, नाइनटीन है, थर्टी नाइन है, सेवेंटी नाइन है और वन फिफ्टी नाइन है। बताइए भाई नेक्स्ट क्या क्या आता जाएगा, फटाफट बताओ भाई, आंसर बताइए कितना आएगा। चलिए बताइए, इसका जवाब दीजिए। हाँ। देखो एक बात सोचो, यहां से अभी तो हमें यहां तो पता ही नहीं है कि क्या नंबर आना है। यदि हम यहां टारगेट करें तो कुछ बात बन सकती है। उन्नीस से यदि ये बनाना है तो मल्टीप्लाई बाई टू, उन्नीस दूनी अड़तीस बना, प्लस वन, फिर 39 का डबल कितना हुआ भाई, 78 प्लस 1। फिर इसका डबल करता हूं तो 158 प्लस 1। तो हो क्या रहा है, एवरी टाइम ट्वाइस करने के बाद ऐड 1 किया है। तो यहां पर भी 4 में इंटू 2 करूंगा तो 4 दूनी 8 और एक 9, तो राइट आंसर क्या बनेगा, 9 जो होगा वो इसका सही आंसर होगा। किस किस का 9 है? बहुत ही बढ़िया भाई, बहुत अच्छे भाई, 9 जो है वो इसका सही आंसर है। तो राइट आंसर इज 9। क्लियर है? चलिए अगला देखिए, नेक्स्ट क्या कहता है। नेक्स्ट ऐसा ही है जैसे 16, 16 के बाद लिखा है भाई 30, 30 के बाद हमें यहाँ नहीं पता, फिर है भाई 79 और फिर कितना है भाई 114, यही है ना। चलो अब जरा यहां से देखो, इसको जरा सॉल्व करें। हाँ <clears throat> यहां से इसको कैसे बनाएंगे, इसको ऐसे, इसको ऐसे, ये जरा रिलेशन बताओ भाई, फटाफट बताइए कैसे इनको बना सकते हैं। नेक्स्ट बताते जाइए, नेक्स्ट बताइए भाई। हाँ भाई 16, 30, यहां पर आपको बताना है 79, 114, फटाफट बताइए। पहचानो भी, पहचानो कि कहां यहां पर कौन सा नंबर आएगा, इसका जवाब दो भैया। कोई ना कोई पैटर्न जरूर फॉलो करेगा, कोई ना कोई पैटर्न जरूर फॉलो करेगा। हाँ ठीक है, कोई ना कोई पैटर्न जरूर फॉलो किया जाएगा भैया। चले देखें, एक बात सोचो, यदि मैं यहां से देखता हूं कितने का डिफरेंस है, यदि आप देखें ध्यान से तो आप कहेंगे सर 14 का डिफरेंस है। कितने का डिफरेंस है भाई? 14 का डिफरेंस है। क्लियर है इतनी बात? यहां से यहां नहीं पता, यहां से यहां नहीं पता, लेकिन यहां से यहां पर कितना डिफरेंस है भाई? 14 में से 9 5 10 35 का डिफरेंस है। तो एक सिंपल सी बात ये नजर आती है भाई, यहां 14 है, यहां 35 है, गैप हमें इक्वल लेके चलना है। तो कैसे हो सकता है <clears throat> कि ऐसा कौन सा नंबर है जिसके टेबल में 14 भी और 35 भी दोनों आते हो? तो वो तो 7 है भाई, 7 टू ज़ा 14, हाँ 7 3 ज़ा 21, यहाँ 21 होना चाहिए, 21 फिर कितना होना चाहिए 28 और फिर 35। क्या ये मैच कर रहा है? बिल्कुल सही है। तो हो सकता है भाई यही चीज है। तो यहां पर जब हम ऐड करेंगे तो 30 में 21 ऐड करेंगे तो कितना बनता है भाई 51, तो बात बन गई। तो राइट आंसर इज 51। और 51 में देखो 28 ऐड करता हूं तो कितना भाई 79। तो राइट आंसर क्या बनता है? 51 इसका सही आंसर होगा, 51 इसका सही आंसर होगा। ये बातें क्लियर है। तो देखो हमने यहां से पहचाना कैसे उसको दे, देखो जो मैंने आपको सिखाना है वो चीज देखो। यहां से मैंने टारगेट किया, यहां पर डिफरेंस है 14 का, यहां पर लास्ट में मुझे पता था गैप है 35 का, तो मैंने एक ऐसा नंबर, क्योंकि गैप तो बराबर चलना चाहिए, गैप कुछ ना कुछ एक इक्वल वे में चलना चाहिए, एक सीरीज में चलना चाहिए। तो हमने क्या कोशिश की कि एक ऐसा नंबर लिया जिसके टेबल में 14 भी आता है 35 भी आता है, वो 7 है।
भाई सात दूनी चौदह, सात पंजे पैंतीस, यही तो है ना। तो यदि मैं सेवन सेवन ऐड करता जाऊं तो यहां तक जाया जा सकता है क्या, वो आ रहा है इस सीक्वेंस में या नहीं आता है? तो 14 प्लस 7 21, 21 प्लस 7 28, 28 प्लस 7 35, बात बन रही है। तो यहां से जब आपने 30 प्लस 21 कितना आता है 51, तो right answer is 51 is the right answer. Clear है, पक्का डाउट तो नहीं है? चलिए बहुत बढ़िया। अभी अगला देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है। इसने कहा Z X V T R, फिर क्वेश्चन मार्क और फिर एन। आपको बेटा ये बताना है कि यहां पर क्या आएगा, इस क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा, यहां पर इस प्लेस पर क्या आएगा। फटाफट बताइए भाई, इसकी जगह क्या आएगा। देखिए जरा कोई ना कोई पैटर्न जरूर फॉलो हो रहा है, कुछ ना कुछ पैटर्न जरूर फॉलो हो रहा है, जरा देखते जाओ। ये आ रहा भी जेड, ये एक्स, एक्स वाई जेड, तो माइनस का टू, ठीक है ना, यहां पर माइनस टू, फिर माइनस टू, फिर माइनस टू, और फिर यदि माइनस टू करेंगे तो यहां से आर में से माइनस टू करेंगे, पी क्यू आर तो राइट पी, और पी में से माइनस टू करते हैं तो एन भी आता है, तो right answer is P, option number one is the correct answer. तो ऑप्शन वन जो है वो इसका सही आंसर है। बहुत ही अच्छे भी, बहुत बढ़िया। मेरे सेशन को लाइक और शेयर जरूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, और इसकी पीडीएफ भी मेरे टेलीग्राम अकाउंट पर मिलेगी तो वहां से आप ले लीजिएगा, वो है वितुल शर्मा स्टडी आईक्यू, ठीक है ना, वहां से आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। चलिए देखिए भाई अगला देखिए नेक्स्ट क्या कहता है उसको जरा समझिए। भाई एक वर्ड दिया है, इस वर्ड को कोड करके लिखा ऐसे, तो बताइए इस वर्ड को कोड करके क्या लिखेंगे, देखते जाइए। देखो मैं यहां लिख रहा हूं, इस वर्ड को कोड करके लिखा इसने क्या, M O X V B O, ऐसा कुछ लिखा। तो इस वर्ड को कोड करके क्या लिखेंगे, तो पहली चीज पहचानो भाई क्या पैटर्न है, क्या माइनस प्लस क्या हो रहा है, उसको जरा सोचो। यहां P है, यहां M है, P आता है भाई 16 पर, M आता है 13 पर, ठीक है, तो माइनस थ्री हुआ। ये 18 पर, ये 15 पर, माइनस थ्री हुआ। ये A है, ये X है, तो माइनस थ्री हुआ। Y से V माइनस थ्री हुआ, E से B माइनस थ्री हुआ, R से O माइनस थ्री हुआ। तो इसका मीनिंग ये हुआ कि हर किसी लेटर की जो पोजीशन है उसमें तीन माइनस किया गया है। वही चीज हम यहां पर भी करें, S आता है कौन से नंबर पर, 19 पर, तो 16 वाला आना चाहिए, तो 16 वाला आना चाहिए, तो 16 पर कौन आता है, P, तो P तो सारे शुरू हो रहे हैं P से। ये A है तो इसका मीनिंग माइनस थ्री करेंगे तो X आ जाएगा, तो PX में हमारे पास दो ऑप्शन आ गए। L है तो जे के एल बारह आता है तो आई आई आएगा, तो आंसर आएगा भी पी एक्स आई। तो पी एक्स आई वाले ये मेरे पास दो ऑप्शन है अभी भी, ठीक है ना। अब यू टी यू तो वो आता है अभी कितने पर, 21 पर, 21 में से 3 माइनस करेंगे 18, तो 18वें नंबर पर आता है आर, तो आंसर आया P X I R Q B is the right answer. Option number one जो होगा इसका सही आंसर होगा P X I R Q B. Option number one जो है वो इसका सही आंसर है, ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर है। बात समझ में आती है ना? तो भाई आपको क्या करना है कि यहां पर <clears throat> ये जरूर देखना है कि कितने लेटर से हम पहचान पा रहे हैं। मैंने देखा पी सभी में था, फिर यहां से देखा तो एक में आई है, बाकी दो में आई है, दो में एक्स है, तो हमारा जो आंसर जा रहा था वो एक्स वाला, एक्स के बाद आई, इसमें भी आई था, लेकिन आई के बाद यहाँ आर आ रहा है, इसमें क्यू है, तो हमारे में क्या आ रहा था भाई आर, तो राइट आंसर क्या बना भाई फर्स्ट वन जो है वो उसका सही आंसर बन गया। क्लियर है? चलो अगला देखो बेटा, नेक्स्ट क्या कहता है। देखिए इसने क्या कहा कि भाई मल्टीप्लाई का मीनिंग क्या है। हाँ देखो इसको लिख देता हूं मैं, मैं जो क्वेश्चन है उसको लिख देता हूं डायरेक्ट। 30 प्लस 20 माइनस 5 और 7 डिवाइडेड बाय 3 और मल्टीप्लाई 25, ऐसा कुछ दिया गया है। चलो प्लस की जगह हम क्या यूज कर सकते हैं भाई, जहां प्लस है वहां पर क्या यूज करेंगे भाई माइनस, प्लस की जगह क्या करेंगे भाई माइनस, तो 20 30 माइनस 20 ये किया, माइनस की जगह क्या करना है भाई मल्टीप्लाई 5, फिर और यहां से फिर आगे हमें क्या करना है भाई, यहां से यहां से देखो डिवाइड की जगह क्या यूज करना है, डिवाइड की जगह प्लस यूज करना है, तो सेवन प्लस थ्री, और फिर मल्टीप्लाई की जगह क्या यूज करना है, मल्टीप्लाई की जगह यूज करना है भाई डिवाइड, और डिवाइड कितना भाई 25। ऐसा कुछ कहानी है भाई, ये कुछ कहानी है। अब देखो इसको जरा सॉल्व करते हैं, क्या कहना चाहता है, इस तरह से सॉल्व करके क्या आता है भाई, यहां से आ गया आपका टेन, ये बात पक्का, मल्टीप्लाई। अब यहां से भी आया कितना भाई टेन, टेन इंटू फाइव, ये टेन आया, टेन इंटू फाइव फिफ्टी, फिफ्टी को हाँ और फिफ्टी को ट्वेंटी फाइव से यदि मैं डिवाइड करूंगा तो कितना आ जाएगा भाई, यहां से टू और टू इंटू टू कर दिया तो राइट आंसर क्या बन गया भाई ट्वेंटी, सिंपल सी बात है। तो राइट आंसर कितना बना ट्वेंटी जो होगा इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, देखो भाई कहानी क्या थी, ये डिवाइड किया थर्टी माइनस ट्वेंटी, ये आ गया हमारा टेन, फिर मल्टीप्लाई बाई फाइव इंटू यहां से सेवन प्लस थ्री टेन हुआ, ten into five fifty, fifty divided by twenty five कितना हुआ टू, और ten into two right answer twenty, twenty जो होगा इसका राइट आंसर चला गया। क्लियर है? चलिए अगला देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है उसकी तरफ चलिए भी।
अगला आपको डिफरेंट बताना है कुछ, हाँ इनमें से अलग बताओ भाई, फटाफट बताओ। इसने कहा चार नंबर आपके सामने है, पहला है 51530, दूसरा है 41220, तीसरा है भाई 2610 और चौथा है 3915। इसमें से ओड बताना है, इनमें से ओड नंबर कौन सा बताना है कि अलग कौन सा है, ये आपको पहचानना है। फटाफट बताइए इनमें से अलग कौन सा है, इनमें से डिफरेंट कौन सा है, ये आपको बताना है। बताइए भैया। देखो एक बात सोचो, यदि हम ध्यान से देखें कि ये भी, ये सारे के सारे पहले जो तीन है, फर्स्ट थ्री जो है वो सारे के सारे क्या है, इवन है, और जो लास्ट वाला है, लास्ट वाला क्या है, एक ओड नंबर है, तो अलग कौन सा हुआ भाई, ओड वाला ही तो अलग होगा, सिंपल सी बात है। तो फोर्थ वाला इनमें अलग है, तो इसमें तो कुछ था ही नहीं, इसमें भी आंसर आप लोगों ने कुछ ने वन दे दिया, हाँ बहुत बढ़ गया, कुछ ज्यादा दिमाग लगा दिया। हाँ, इससे आसान क्वेश्चन में भी कई बार होता क्या है कि क्वेश्चन आसान होता है, लेकिन हम, हमारी सोच वही रहती है कि नहीं बहुत मुश्किल होगा, कुछ अलग होगा, हाँ डिफरेंट होगा, कोई अलग सा लॉजिक होगा, तो इसीलिए हम गलत करके आते हैं। देखो बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन था भाई, ये चार है, चार में से तीन क्या है, इवन एक ओड है, तो अलग कौन सा हुआ, ओड वाला अलग हो गया भाई, क्लियर है पक्का? हाँ, लेकिन हमारी सोच तो वही रहती है ना कि नहीं कुछ अलग होगा, मुश्किल होगा। हाँ अगला बताइए, नेक्स्ट बताइए। जैसे इसने कहा कि भाई 65, 126, 28 और 215 में डिफरेंट कौन सा है, अब बताओ भाई इनमें से अलग कौन सा है, इनमें से अलग कौन सा है बताइए भाई। भाई 65, 126, 28 और 215, 215, इनमें से अलग कौन सा है ये बताइए। हाँ बेटा, मैं ऐसा नहीं है कि ओड इवन नहीं लगता, लगता है, लेकिन कम होते हैं, कम केसेस में ऐसा होता है, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल भी नहीं लगता है, ओड इवन नहीं लगता बेटा। ओड, और वो जो ओड इवन मैंने बोला था ना, हाँ, वो सीरीज के लिए बोला था, ना कि इसके लिए। जब यहाँ पर ये क्वेश्चन ही ऑड वन आउट है तो यहाँ तो लगाया जा सकता है। जो मैंने ओड इवन वाला केस बोला था कि ओड इवन नहीं लगता, वो कहाँ नहीं लगता, सीरीज में लगता है, ठीक है। कब मैंने, मेरे को अभी भी याद है कि मैंने कब बताया था कि जब एक सीरीज दी थी और उसमें आपको पहचानना था कि उसमें रॉन्ग नंबर कौन सा है, वो तब नहीं लगता, ठीक है। हाँ हाँ, चलिए बताइए भाई इनमें अलग कौन सा है। देखो यदि मैं 65 की बात करता हूं, 65 है कैसे भाई, कैसे बना, 4 का क्यूब 64 प्लस 1 65। यहां से 126 की यदि हम बात करें तो 5 का क्यूब प्लस 1, 5 का क्यूब कितना होता है, 125 प्लस 1 126।
ठीक है, बन गया। अब यहां से 28 की यदि हम बात करें, 28 का बात करें तो 3 का क्यूब प्लस वन, तो 3 का क्यूब कितना होता है 27 प्लस वन ट्वेंटी एट, बन रही बात। अब यदि मैं इसकी बात करता हूं 215 की बात करता हूं तो कितना बनता है, 215 की बात करें तो 6 का क्यूब माइनस वन आता है। तो देखिए बेटा यहां पर जितने भी हैं, पहले वाला 65 हुआ या 126 हुआ या 28 हुआ, तो वो किसी न किसी के क्यूब में प्लस वन होता जा रहा है। जैसे 4 का क्यूब प्लस वन, फाइव का क्यूब प्लस वन, थ्री का क्यूब प्लस वन। लेकिन यदि मैं 215 की बात करता हूं तो उसमें क्या हुआ कि 6 के क्यूब में से माइनस वन हुआ, तो डिफरेंट कौन सा है भाई, डिफरेंट है भाई कितना, 215 इसमें अलग हुआ। तो राइट आंसर इज 215 जो होगा वो इसका राइट आंसर हो जाएगा, 215 इसका राइट आंसर होगा। क्लियर है, बातें समझ में आती है। चलिए अगला देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है। अब बताइए भाई, हम्म अब बताओ भाई, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है। हाँ बिल्कुल आसान है, मैंने हिंट दे दिया भाई, इतना बोलते ही मैंने हिंट दे दिया। देखिए बताइए, आपसे कहा गया 166, 131 एंड 137 एंड 163, इनमें अलग कौन सा है, इनमें से डिफरेंट कौन सा है, फटाफट बताइए इनमें से अलग कौन सा है। हाँ अरे भाई पहला ही अलग हो गया ना, दिख रहा है ये 166 अलग हो गया, क्यों? क्योंकि ये तो इवन है और बाकी जो ये तीनों हैं, तीनों के तीनों क्या है, ओड है। तो पहले वाला इवन है, बाकी सब क्या है, ओड है। तो आंसर क्या है भाई, first one is the right answer. तो राइट आंसर आएगा भाई पहले वाला, इससे बिल्कुल सही है, ठीक है। हाँ अगला देखिए, अगला बताइए भाई। हम्म अगला इसने क्या कहा कि भाई C G F J E I H L और जी के I N और I am N R में अलग कौन सा है, ये आपको बताना है। तो पहला आपसे कहा C G F J, second one है भाई E I H L, third one है जी के I N और I am N R. हाँ इनमें अलग कौन सा है, फटाफट बताइए, इनमें अलग कौन सा है, डिफरेंट बताइए, इनमें से अलग कौन सा है। हम्म। हम्म। बताओ भाई, बताओ बताओ।
देखिए <clears throat> सी कौन से नंबर पर आता है, तीन पर, ध्यान देना। ई एफ जी ये सात पर है, एफ आता है भाई छह पर, ठीक है ना, और जे आता है टेन पर, ठीक है। अब यहां यदि आप ध्यान दें तो इससे इसमें प्लस थ्री हुआ, इससे इसमें प्लस थ्री हुआ, कुछ ऐसा पैटर्न है। यदि हम यहां पर बात करें सेवन पर आता है जे के, ये इलेवन पर आता है, आई नाइन पर आता है और एन आता है फोर्टीन पर, ठीक है। अब यदि मैं इसकी बात करता हूं, पांच पर आता है, आई आता है नाइन पर, ये आता है भाई आठ पर और एल आता है बारह पर, ठीक है। वैसे तो हमें यहां से ही पैटर्न समझ में आ चुका है कि पैटर्न में क्या है। हाँ, पैटर्न की यदि हम बात करें तो इनमें पैटर्न एक जैसा दिखाई दे रहा है। आई यदि, चलो इसको भी देख लेते हैं, आई नाइन पर, एम आता है फोर्टीन पर, सॉरी थर्टीन पर, एम थर्टीन पर और एन फोर्टीन पर। ये थर्टीन, ये फोर्टीन और ये कितना भाई, आर आता है एटीन पर। क्या ये बात समझ में आती है? अब इनके पैटर्न को देखो, हाँ इनका पैटर्न बताओ भाई। हाँ डबल सीरीज चल रही है, और भाई को और कोई कुछ बताएगा? हम्म बताइए बताइए बताइए, कुछ कह रहे हैं डबल सीरीज है। देखो दो तरीके से आप इनको कर सकते हो, दो तरीके से आप इनको कर सकते हो, दो तरीके से कर सकते हो। बताओ भाई, बताओ क्या कहना चाहते हो भाई। देखो एक बात सुनो, <clears throat> बात को ध्यान समझो। यदि हम इनके पैटर्न की यदि हम बात करें, यहां से देखो, यहां से एक तरीके से आप ये कह सकते हैं कि प्लस थ्री, इसमें भी प्लस थ्री हो रहा है भाई, तीन और तीन छह, भाई तीन में तीन जोड़ा तो छह, सात में तीन जोड़ा तो दस। इससे इसमें देखें तो प्लस टू, इससे इसमें देखें तो कितना भाई प्लस फाइव, ठीक है। इससे इसमें देखें तो प्लस थ्री, इससे इसमें देखें तो प्लस थ्री, ठीक है। यहां से देखें तो कितना हो रहा भाई, इससे इसमें देखें तो प्लस फाइव और इससे इसमें देखें तो प्लस फाइव। तो आप एक बात नोट कर रहे हैं, फर्स्ट थर्ड सेकंड फोर्थ को देखें तो इक्वल गैप आ रहा है बेटी। It means यहां प्लस थ्री हुआ तो इसमें भी प्लस थ्री है, इसमें प्लस थ्री है तो इसमें भी प्लस थ्री, इसमें यहां से यहां फाइव है तो यहां पर भी फाइव, लेकिन यहां जो है यहां तो कुछ डिफरेंट ही है, तो अलग कौन सा हुआ, जी के I N जो होगा वो इसमें अलग हो जाएगा। तो right answer is G K I N is the right answer, G K I N is the right answer.
क्लियर है? पक्का डाउट तो नहीं है? हाँ देखो ध्यान से सुनो, दोबारा से सुन लो, इस बात को ध्यान से समझो। हम्म। देखो इसने क्या कहा, यहां से थ्री सेवन सिक्स टेन है, तो यदि आप यहां से यहां देखें तो कितना ऐड हुआ, यहां से यहां देखें तो तीन ऐड हुआ, यहां से यहां देखें तो फिर तीन ऐड हुआ। इसमें देखें तो यहां से यहां प्लस थ्री इसमें भी है, प्लस थ्री इसमें भी है, क्लियर है। इसमें देखें तो प्लस फाइव यहां भी है, तो प्लस फाइव यहां भी है, ऐसे ही हुआ। लेकिन यहां कहीं ऐसा नहीं है, यहां पर प्लस टू है तो यहां प्लस फाइव है, तो अलग कौन सा हुआ, ये वाला। क्लियर है, समझ में आया? पक्का डाउट तो नहीं है? क्लियर? चलिए आगे देखिए। अब बताओ भाई इसका जवाब आप क्या देंगे? हाँ इसका जवाब क्या देंगे, इसका जवाब दीजिए। हाँ फटाफट बताइए, फटाफट बताइए, इसका जवाब आप क्या देंगे? हाँ बताइए बताइए बताइए। B water tap, oxygen life, power machine, oil lamp. बताइए इसमें कौन सा बिल्कुल सही है? इस आपके हिसाब से कौन सा बिल्कुल सही होना चाहिए? इस सेशन को लाइक और शेयर जरूर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। हम्म, फटाफट बताइए इनमें से कौन सा सही है। डी कह रहे हैं। हम्म, देखो डी इसका बिल्कुल गलत आंसर है, मैं बता दूं डी इसका गलत है। देखो एक बात सोचो, बिना ऑक्सीजन के लाइफ पॉसिबल है? नहीं है। बिना पावर के मशीन चल पाएगी? नहीं। ऑयल के बिना ऑयल के लैंप जलेगा? नहीं। तो इसका मीनिंग जो फर्स्ट पहली वाली जो चीज है वो दूसरी के लिए मैंडेटरी है, वो जरूरी है, ठीक है ना, उसके लिए वो जरूरी है। लेकिन यहां पर पानी और टैप का ऐसा कोई रिलेशन नहीं है कि भाई टैप के लिए पानी होना जरूरी है, ऐसा कुछ नहीं है। जीवन के लिए भैया ऑक्सीजन जरूरी है, मशीन चलाने के लिए उसकी पावर जरूरी है, लैंप जलाने के लिए ऑयल की जरूरत है। तो इसका मीनिंग अलग जो होगा वो होगा वाटर और टैप, क्योंकि फर्स्ट वन दूसरे के लिए मैंडेटरी नहीं है, जरूरी नहीं है। तो आंसर पहले वाला हो जाएगा। तो फर्स्ट वन जो है, क्योंकि इनमें क्या हो रहा है, इनमें फर्स्ट वन जो है वो पहली वाली दूसरी वाली के लिए जरूरी है, ठीक है ना। हाँ तो अलग कौन सा रह गया भाई, पहले वाला, ठीक है। चलो आगे देखिए भैया, नेक्स्ट देखो भी।
देखिए भाई B D F R T V X Y Z M O Q, इनमें आपको बताना है, इनमें आपको बताना है कि भाई इनमें से अलग कौन सा है, इनमें से अलग कौन सा है, बताइए इनमें से अलग कौन सा है। देखो बी डी एफ यदि हम देखें, बी डी एफ की यदि हम बात करें, बी आता है सेकंड पर, डी आता है फोर पर, एफ आता है सिक्स पर, तो प्लस टू यहां, प्लस टू यहां, प्लस टू यहां हुआ, प्लस टू यहां हुआ, क्लियर है। आर टी वी यदि हम देखें, आर टी वी की यदि हम बात करें, आर अट्ठारह पर, टी ट्वेंटी पर, वी ट्वेंटी टू पर, ऐसे ही है ना। तो प्लस टू प्लस टू यहां भी हुआ, प्लस टू यहां, तो प्लस टू यहां पर भी है, क्लियर है। अब यहां से एक्स वाई जेड, यहां तो सीक्वेंस में है, एक्स वाई जेड लगातार है, M N O plus two यहां, O P Q plus two यहां, तो अलग कौन सा हुआ भाई, एक्स वाई जेड। तो क्योंकि इनमें सब में प्लस टू प्लस टू हुआ है, लेकिन एक्स वाई जेड ये क्या है, कॉन्सेक्यूटिव है, लगातार है, एकदम लगातार है, ठीक है। तो right answer is X Y Z is the right answer. चलिए आगे देखिए भाई। हाँ भाई, अब आपको क्या करना है, इनको अरेंज करना है अकॉर्डिंग टू डिक्शनरी। डिक्शनरी के अकॉर्डिंग अरेंज करके आपको बताना है कि इनमें से सीक्वेंस में आप लगाएंगे, इट मींस अल्फाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज करना है। क्लियर है, कौन सा वर्ड पहले आएगा डिक्शनरी में, कौन सा बाद में आएगा, उस तरीके से अरेंज करके आपको बताना है कि कौन सा सही आंसर होगा। क्लियर, चलो भाई शुरू करो इसको बताना। सबसे पहले यदि आप यहां देखें L A U L A U L A U L A U, तो शुरू के तीन लेटर सभी में सेम है। अब रही बात, अब फोर्थ लेटर की बात करें तो यहां एन है, यहां जी है, यहां एन और यहां एन है, तो जी पहले आएगा, तो इसका मीनिंग दूसरे नंबर वाला सबसे पहले आएगा, और दूसरे से स्टार्ट होने वाला कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर फोर। तो right answer is option number four is the correct answer. Option number four जो होगा वो इसका सही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर फोर इसका सही आंसर होगा। अरे भाई ये ध्यान दो ना, L A U L A U L A U शुरू के तीन लेटर सभी में सेम थे, जो चेंज आना शुरू हुआ वो फोर्थ लेटर से हुआ। फोर्थ लेटर इसका एन है, इसका जी एन और एन, तो पहले क्या आएगा, एन से पहले तो अल्फाबेट में जी आ जाता है ना, तो इसका मीनिंग पहले पोजीशन पर सबसे पहले डिक्शनरी में ढूंढोगे तो आपको ये वाला वर्ड मिलेगा, ठीक है ना। तो यहां से टू वाला पहले, तो ऑप्शन में हमारे पास एक ही ऐसा ऑप्शन है फोर्थ वाला जिसमें टू सबसे पहले है, तो राइट आंसर इज क्या है भाई, टू फोर वन थ्री, ये वाला, इसके अकॉर्डिंग ये अरेंज हो जाएंगे। चलिए अगला बताइए, नेक्स्ट देखो क्या करना है। इनमें भी गलत करोगे क्या भाई? हाँ भाई इसमें भी गलत करोगे क्या? हाँ ये तो ऐसा गलती नहीं होनी चाहिए बेटा। हम्म ये तो सबसे आसान क्वेश्चन होते हैं। चलो इसमें बताओ इसमें कौन सा आएगा, इसको भी ऐसे ही अरेंज करना है। देखो C O M, C O M और P, C O M P और एल भी है और आई भी है, C O M P L I, यहां तक तो सभी का सेम है। C O M P L I, C O M P L I, C O M P L I, शुरू के छह लेटर सभी में सेम थे। अब जो चेंज आना शुरू हुआ वो सातवें लेटर से, यहां पर है सी, यहां सी, यहां सी, लेकिन यहां क्या है ए, तो इसका मीनिंग फोर्थ वाले से शुरू होना चाहिए। फोर्थ वाले हमारे पास ये वाले हैं। ए के बाद यहां पर देखो इसका मीनिंग पहले पोजीशन पर तो ये मिल जाएगा, फोर्थ वाला आ जाएगा। अब इसके बाद ए के बाद यदि हम यहाँ पर देखें इनमें सी था, सी में ए वाले पहले आ जाएंगे क्योंकि यहाँ तो आई है, और ए के बाद यहाँ टी है, यहाँ पर भी टी, टी के बाद यहाँ ई, तो इसका मीनिंग दूसरे पर ये, तीसरे पर ये और चौथे पर ये, ऐसे सीक्वेंस में होना चाहिए। तो four one three two, four one three two, option number third is the correct answer. Option number third जो होगा वो इसका सही आंसर होगा। तो right answer is option number third, इसका बिल्कुल सही आंसर बनता है। क्लियर है? पक्का डाउट तो नहीं है? चलिए अगला देखिए, नेक्स्ट क्या कहते हैं। नेक्स्ट एक और बताओ भाई, जल्दी से बताना, देखते हैं कौन सबसे पहले बताएगा। क्या करना है, तरीका वही है, देखो कितने कितने लेटर सभी में सेम है, E X T, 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 ये शुरू के तीन लेटर सभी में सेम है। चेंज कौन से ऐसे आने शुरू हुआ, फोर्थ से, यहाँ ओ है, यहाँ ई, आई, ई और आई, ठीक है। तो सबसे पहले कौन आएगा भाई, ई वाला आएगा। ई वाला आएगा तो ई वाले मेरे पास दो हैं, ई के बाद क्या है एम और ई के बाद क्या है आर। तो पहले कौन आएगा, एम वाला, तो पहले नंबर पर तो ये और दूसरे नंबर पर ये, तो पहले नंबर पर ये, दूसरे नंबर पर ये, और फिर यहां से पहले पर ये, दूसरे पर ये, तो टू फोर वाला है कोई ऑप्शन, ये रहा टू फोर वाला, यहां भी है यहां भी है। अब रही बात थर्ड, थर्ड पोजीशन पर कौन सा मिलेगा, यहां से यदि हम देखें ई के बाद आई वाला आ जाएगा, आई वाले मेरे पास ये दोनों है, ठीक है ना। आई के बाद कौन है भाई, एन, एन दोनों में है, एन के बाद क्या है सी, यहां जी है, तो सी वाला पहले आ जाएगा, तो थर्ड, तो two four three, two four three, two four three वाला, two four three five one, it means option number four जो होगा वो इसका करेक्ट आंसर होगा। बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर फोर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है पक्का? चलिए आगे बढ़िए, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्या कहता है। <clears throat> आपको बताना है इनसे, इस वर्ड से कौन सा ऐसा वर्ड है जो आप नहीं बना सकते। भाई ये जो वर्ड दिया हुआ है इससे कौन सा ऐसा वर्ड है जिसको आप नहीं बना सकते, फटाफट देखिए भाई, जवाब दीजिए भाई, कौन सा ऐसा वर्ड है जिसको आप नहीं बना सकते।
अब एक बात देखो, इस वर्ड के सारे लेटर ऊपर है या नहीं है? H O T E L S, H O T E L S, सारे लेटर हैं, ये तो बन जाएगा भाई। S M I T H, S M I T H, ये भी सारे हैं। P I S, P I S T O L, सारे हैं भाई। यहां पर देखो, यहां इस वर्ड में एस दो बार आया, लेकिन ऊपर तो एस एक बार ही है, तो इसका मीनिंग फोर्थ जो है वो आप फोर्थ नहीं बना सकते। क्यों नहीं बना सकते? क्योंकि इसमें एस जो है वो टू टाइम्स आया, दो बार आया है, लेकिन इस वर्ड में एस जो है वो एक ही बार आया, तो इसका मीनिंग फोर्थ वन आप नहीं बना सकते हैं। क्लियर है? चलिए अगला देखिए, नेक्स्ट क्या कहता है। ये भी कुछ इसी तरह से है। आपको बताना है कौन सा ऐसा वर्ड है जिस जिसको आप इससे नहीं बना सकते। यदि आप यहां देखें तो P A I N T, P A I N T, सारे लेटर हैं भाई, बन जाएगा। M A N, M A N, I A C, सारे हैं भाई ये भी। यहां पर देखो M E N, M E N, A C E, A C E, सारे हैं। यहां पर P A T, P A T E N, दूसरा टी तो है ही नहीं, तो इसका मीनिंग फोर्थ वाला नहीं बन सकता। तो right answer is fourth, fourth जो है वो इससे नहीं बनाया जा सकता, तो right answer is option number four. चलो अब ऐसा कुछ कहा भाई, इसका जवाब आपको देना है। क्या करना है, किस सिंबल का मीनिंग क्या है जरा उसको समझिए। जैसे ट्वेल्व है, अब यहां माइनस का मीनिंग क्या है पहले वो जानो। माइनस का मीनिंग है मल्टीप्लाई, तो इसकी माइनस की जगह मैंने क्या लिखा, मल्टीप्लाई एट लिखा। मल्टीप्लाई का मीनिंग क्या है भाई, मल्टीप्लाई का मीनिंग है क्या, कह रहा है भाई प्लस, तो मल्टीप्लाई की जगह मैंने लिखा प्लस सिक्स। माइनस की जगह क्या लिखेंगे फिर, मल्टीप्लाई फोर। डिवाइड की जगह क्या लिखेंगे, माइनस सिक्स, और प्लस की जगह डिवाइड थ्री। ऐसा कुछ है, जरा सॉल्व करो भाई इसको। यदि सॉल्व करोगे तो बारह अट्ठे छियानवे, तो नाइन्टी सिक्स तो ये हो गया, प्लस यहां से आया कितना भाई, छह चौक चौबीस ये आ गया, माइनस छह को यदि मैं डिवाइड करूंगा तीन से तो दो यहां आ गया भाई, पक्का भाई। तो यदि आप इसमें से इनको ऐड करोगे 120, 120 में से दो 118, तो राइट आंसर इज 118। तो राइट आंसर क्या बन जाता है भाई, 118 इसका बिल्कुल सही आंसर आएगा। ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो इसका करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट चलो भाई, नेक्स्ट क्या कहता है, हम्म ठीक है, हाँ ये इसको यहां पर लिखना भी, इसको वेस्ट ना करके लेफ्ट कर दो, इसको सही कर लो भाई। ये वेस्ट नहीं है यहाँ पर, दोबारा ये वेस्ट नहीं है, ये लेफ्ट है, लेफ्ट।
ठीक है, ये बाएं। अब जवाब दो इसका। उसने कहा कि Raheja started from a point, Raheja एक पॉइंट से चलना शुरू किया, मान लो ये पॉइंट है जहां से उसने चलना शुरू किया, ये वो पॉइंट है। Started from a point, he walks three kilometre to the north, वो नॉर्थ डायरेक्शन में तीन किलोमीटर चलता है, नॉर्थ डायरेक्शन में तीन किलोमीटर वो चला, नॉर्थ डायरेक्शन में तीन किलोमीटर वो चला। फिर देन टर्न ईस्ट, भाई यहां से ईस्ट तो ईस्ट तो इधर ही होगा ना, ईस्ट में उसने टर्न लिया। एंड वॉक्ड फोर किलोमीटर, यहां से वो चार किलोमीटर गया, यहां पर मान लो भाई चार किलोमीटर यहां से यहां तक पहुंचा। चलने के बाद, पहुंचने के बाद देन टर्न वेस्ट, यहां से फिर वो वेस्ट में चला, वेस्ट यहां से वेस्ट चलेंगे तो ऊपर नॉर्थ, नीचे साउथ, इधर ईस्ट और इधर वेस्ट। और वेस्ट में चले कितना चले भैया, वेस्ट में हम चले कितना, टू किलोमीटर हम चले, तो टू किलोमीटर हम चले। टू किलोमीटर चलने के बाद देन टर्न लेफ्ट, भाई आप ऐसे जा रहे हो, लेफ्ट में टर्न लोगे तो इधर ही चलोगे ना, लेफ्ट में टर्न लोगे, भाई मैंने क्या किया, यहां आप ऐसे जा रहे हो तो लेफ्ट में टर्न लोगे तो इधर लेंगे, और लेफ्ट में टर्न लेकर कितना चले भाई, तीन किलोमीटर। इट इट मीन जितना हम ऊपर गए थे उतना ही वापस आ गए, तो तीन किलोमीटर हम चले, ठीक है। तो अब आपसे पूछा है और यहां पर आकर हम रुक गए हैं, तो आपसे पूछा है in which direction is Raheja from his starting point, इस स्टार्टिंग पॉइंट से किस डायरेक्शन में। अरे भाई ये जो इस, ये हमारा स्टार्टिंग पॉइंट था, ये हमारा लास्ट वाला एंडिंग पॉइंट है, टर्मिनल पॉइंट आप कह सकते हैं। तो आप ये बताइए कि स्टार्टिंग पॉइंट से किस डायरेक्शन में, ऊपर नॉर्थ, नीचे साउथ, इधर ईस्ट और इधर वेस्ट, तो स्टार्टिंग पॉइंट से कौन सी डायरेक्शन में, ईस्ट डायरेक्शन में है। तो right answer is east, east is the right answer. Starting point से हम ईस्ट, स्टार्टिंग पॉइंट से ईस्ट में हम। क्लियर है, पक्का, डाउट तो नहीं है? चलो आगे बढ़ो, नेक्स्ट देखो। इसने कहा मदर को लिखा कुछ ऐसे, ठीक है। इसने क्या कहा भाई, M O T H E R, ये वर्ड है, इस वर्ड को लिखा T O M R E H, ये लिखा। तो आपको बताना है कि भाई ये चीज देखो, ठीक है, आपको बताना है कि नेफ्यू को क्या लिखे, N E P H E W, इसको क्या लिखें? अब देखो एक बात सुनो, कुछ नहीं करना है इसमें। आपने देखा होगा कि एम ओ टी का क्या कर दिया, T O M, first three letter को रिवर्स किया, लास्ट थ्री लेटर को रिवर्स किया, एच ई आर का आर ई एच कर दिया, तो यही तो किया ना। तो यहां से भी क्या करेंगे, रिवर्स, तो यहां पर क्या आएगा, P E N, P N और W E H, P E N और डब्ल्यू ई एच। तो right answer is option number two is the right answer. Clear है? किसी को डाउट तो नहीं है? पक्का? ये तो मैंने ये काम आसान कर दिया था बीच में लाइन लगाकर, ठीक है ना। चलिए अगला देखिए, ये बताइए भाई, हाँ इस सीरीज को कंप्लीट कीजिए, इस सीरीज को कंप्लीट कीजिए। इसने क्या कहा, हम्म, यहां पर बी सी सी, फिर ए ए बी सी, फिर यहां से बी ए ए बी और फिर यहां से ये है। क्लियर है? अब देखो इसको यदि हम सॉल्व करें तो क्या आएगा, जरा इसको देखते जाइए। सबसे पहली चीज तो यहां पर यह है, इनको यदि मैं अरेंज करता हूं तो किस तरीके से हम अरेंज करें, <clears throat> कितने लेटर दिखाई दे रहे हैं, कि, किस किस तरह के भाई, एक तो ए दिखाई दे रहा है, एक बी और एक सी, तीन तरह के लेटर हैं। और टोटल नंबर ऑफ पोजीशन कितनी है, one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen, तो पंद्रह पोजीशन है। तो फिर क्या करें भाई, हमें क्या करना होगा कि तीन तीन के पेयर में हम इनको ब्रेक कर देते हैं भाई। थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, तीन के उसमें ये, फिर तीन के इसमें, फिर तीन तीन के पेयर में इनको ब्रेक कर दिया। अब आप सोचिए कमी किसके नजर आ रही है, यहां पर हमारे पास जो कमी है पहले वाले में एक ही ए बी सी, यहां पर सी बी ए, फिर ए बी सी, फिर सी बी ए, फिर ए बी सी। तो पैटर्न क्या बन के आ जा रहा है कि A B C C B A, A B C C B A, A B C, ऐसा पैटर्न बन के आ रहा है। तो ए बी सी सी ये वाला आंसर आ जाएगा। Option number second is the correct answer, option number second A B C C answer आएगा भाई, ए बी सी सी। हाँ, तो right answer is option number two जो होगा वो इसका करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर टू इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्लियर है? डाउट तो नहीं है? कंफर्म है? पक्का? डाउट तो नहीं है ना? चलिए हम्म अब आपको ये बताना है भी, क्वेश्चन मार्क की जगह बताना है कि क्या आएगा। देख, देखो इसने क्या दिया है, बॉक्स को मैं थोड़ा बड़ा बना के दिखा देता हूं यहाँ पर, जरा समझ लीजिए। हम्म यहां पर देखिए भाई नहीं दिखाई दे रहा, तो five four nine six three question mark seven two four और sixty five twenty and forty five. आपको बताना है इस क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा, यहां पर क्या आएगा, इस प्लेस पर क्या आएगा, ये वाला यहां पर क्या आएगा, बताइए भाई। <clears throat> देखो एक बात सोचो, यहां से समझिए, यहां से 65 कैसे बनाया जा सकता है। यदि मैं इन नंबर का यूज करूं तो 65 कैसे बनाया जा सकता है। तो ऐसे ही क्वेश्चन में पता क्या किया करो, ब्रेक करने की कोशिश किया करो। 65 किसके टेबल में आता है भाई, तेरह पंजे पैंसठ होता है, ये बात समझ में आया। तो थर्टीन फाइव जा होता है भाई, थर्टीन फाइव जा होता है, ये बात समझ में आया। अब थर्टीन बनेगा कैसे, सात और छह तेरह, तेरह पंजे पैंसठ बन गया भाई, ये बात क्लियर है। इन दोनों का सम कितना आ गया भाई, तीन और दो पांच, पांच चौक बीस, बात बन गई। तो यहां पर नौ में किससे मल्टीप्लाई करूं कि पैंतालीस बन जाए, तो पांच चाहिए ना, और पांच बनाने के लिए यहां चार है, तो यहां पर क्या चाहिए भाई, एक। तो राइट आंसर क्या आ जाएगा, यहां पर वन आ जाएगा। तो answer is option number one is the correct answer. Option number one जो होगा वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये बात समझ में आती है। तो क्या आएगा यहाँ पर, वन फिल होना चाहिए। क्लियर है। चलिए बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे। हम्म। चलिए भी आ गया ना समझ में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट कुछ ऐसा ही है, देखिए फिर इसको मैं बना दूं। हम्म। तो कुछ ऐसा है यहां पर, हम्म, forty three, forty eight, forty one, forty two, forty four, यहां पर क्वेश्चन मार्क और फोर्टी सेवन। अब एक बात याद रखना, जब भी ऐसा तीन तीन ब्लैंक वाला क्वेश्चन होगा ना, तो एक चीज सिंपल सी याद रखना हमेशा, जो कि आपको बहुत काम आएगी लाइफ में, कि ऐसे केस में होता क्या है कि ऐसे रो और कॉलम का जो सम आता है हमेशा बराबर ही मिलेगा आपको। 99% केस में होता क्या है, इनका सम बराबर मिलेगा। कैसे भी देखना जरा, इनको ऐसे ऐड करो, चार चार आठ, चार तीन बारह, एक सौ बीस तो ये हो गया, और यहां से आठ और तीन, आठ और तीन ग्यारह और एक बारह, तो एक सौ बत्तीस हो गया। यदि आप ऐसे सम करें तो एक सौ बत्तीस आ रहा है, इनको ऐसे भी सम करेंगे तब भी एक सौ बत्तीस आ रहा है। तो इसका मीनिंग जो सम हमें बनाना है ना, ऐसे जोड़ो या ऐसे जोड़ो एक सौ बत्तीस आना चाहिए। क्लियर है ना? ऐसे जोड़ो या ऐसे जोड़ो, इनका सम कितना आना चाहिए, एक सौ बत्तीस आना चाहिए। तो वही चीज हमें टारगेट करना है। वो चीज कैसे टारगेट करें जरा उसको देखो। जैसे यहां पर है, ये कितना आ गया भाई, छियासी आ गया, यहां पर छियासी आ गया। अब छियासी आ गया तो इसका मीनिंग लास्ट में यहां से जब आप करेंगे तो छियासी में कितना हम जोड़ें कि एक सौ बत्तीस हो जाए, तो वो आ जाएगा भाई छियासठ। तो पहली चीज तो आ गया आंसर ये छियासठ, तो यहां तो आ गया भाई छियासठ पक्का। हाँ क्लियर है, डाउट तो नहीं है। तो क्या है भाई छियासठ आ गया। अब यदि हम यहां देखें, हम्म, यदि हम यहां पर इसकी बात करते हैं, इसकी बात यदि हम करें तो इसमें क्या आएगा, इसकी यदि हम बात करते हैं तो ऐड कर लो भाई, 132 बनना चाहिए, 132 बनना चाहिए। तो 8 और 4 12, 12 और ये 40 तो 92 हो गया, तो इसका मीनिंग डायरेक्ट 40 आएगा, तो यहां पर आ गया भाई 40, तो 46 40 वाला, और फिर यहां पर इनका सम देखें और 6 और 1 7, 7 और 5 12, तो इसका मीनिंग 45 यहां भी आना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर 4 जो होगा वो इसका करेक्ट आंसर होगा। तो right answer is option number 4 इसका करेक्ट आंसर है। क्लियर है भाई, किसी को डाउट तो नहीं है, कंफर्म है? चलिए बहुत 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 ही अच्छे भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है बताइए भाई, इसका इसका जवाब दीजिए। जैसे 6 19 58, नेक्स्ट बताइए। 6 ऐसा कुछ दिया है अभी, हाँ 6 19 58 और नेक्स्ट क्या होगा ये आपको बताना है। जवाब दीजिए भी, जवाब दीजिए भी। 6 19 58 और क्वेश्चन मार्क की जगह क्या होगा, जवाब दीजिए, जवाब दीजिए भाई, फटाफट फटाफट जवाब दीजिए। आंसर क्या आता है इसका देखो भाई कैसे इसको बनाया जा सकता है भाई, मल्टीप्लाई बाय 3 प्लस 1 करके भाई, छह अठारह और एक उन्नीस बना, उन्नीस तिया सत्तावन, मल्टीप्लाई बाय 3 प्लस 1, क्लियर है। इसमें भी इंटू 3 करें प्लस 1 करें तो कितना आ जाएगा 175। तो राइट आंसर जो बन के आता है वो क्या आता है भाई, 175 जो होगा वो इसका सही आंसर होगा। क्लियर है, किसी को डाउट तो नहीं भाई, पक्का कंफर्म है? चलिए भाई आज का सेशन यहीं पर हम ओवर करते हैं, ठीक है। तो फिर आगे इसको और भी बढ़ाते जाएंगे इसी तरह से धीरे धीरे और टॉपिक वाइज हम चलते जाएंगे। तो अभी के लिए इतना ही। सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए और इसकी पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम अकाउंट Vitul Sharma study IQ पर मिलेगी। तो आज के लिए इतना ही। Thank you, thank you so much.